Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की Chepter Wise very important MCQ question का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से योगा का पार्ट चल रहा है, जिसमें से यह योगा से रिलेटेड चौथा पार्ट है। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQ question पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस जरूर कीजिए और डेली बेसिस पे जो मैं चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करा रही हूँ उसको भी करते रहिए। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि योग का शाब्दिक अर्थ क्या है? योग का शाब्दिक अर्थ क्या है? योग मतलब जोड़ना, तो योग का शाब्दिक अर्थ है जोड़ना, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, जोड़ना। जैसा कि दोस्तों योग शब्द जो है संस्कृत के यूज शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है जुड़ना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ग्रंथ में योग दुख की अवस्था से मुक्ति की स्थिति कहा गया है? तो किस ग्रंथ में कहा गया है योग को दुख की अवस्था से मुक्ति का साधन? तो भगवत गीता में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महापुरुष ने योग को चित्तवृत्ति निरोध कहा है? यानी कि योग जो है चित्त वृत्तियों का निरोध है, ठीक है। Yoga kya hai? इंद्रियों चित्त वृत्ति निरोध, ठीक है। इस परिभाषा को किसने दिया है दोस्तों? यह परिभाषा दिया है महर्षि पतंजलि ने, ठीक है। महर्षि पतंजलि ने इस परिभाषा को दिया है कि योग चित्त वृत्ति निरोध, यानी चित्त की वृत्तियों को पूर्णतया रोक देना ही योग कहलाता है। नेक्स्ट है, किस महापुरुष के अनुसार योग समाधि है? तो किसने कहा है कि योग समाधि है? वेदव्यास के अनुसार योग समाधि है। नेक्स्ट है, किस महापुरुष के अनुसार योग कामधेनु है? तो किसने कहा है योग को कामधेनु? तो डॉक्टर संपूर्णानंद ने कहा है कि योग कामधेनु है, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, योग प्रक्रिया में कितने चरण होते हैं? तो दोस्तों योग प्रक्रिया में आठ चरण होते हैं। कितने चरण होते हैं? आठ चरण होते हैं, जिसे Ashtanga yoga कहा जाता है। ये आठ चरण हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। इसमें से जो ऊपर के पांच हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, यह बहिरंग साधन है, ठीक है। एंड जो धारणा, ध्यान, समाधि अंतिम के तीन है, यह अंतरंग साधन है। इसके बारे में वीडियो बना चुकी हूँ, उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग सूत्र के रचयिता कौन है? तो योग सूत्र के रचयिता है आपके महर्षि पतंजलि। कौन है? महर्षि पतंजलि।
नेक्स्ट है, योग का प्रचलित रूप क्या है? तो योग का प्रचलित रूप अक्सर अष्टांग योग ही है, जिसके अंतर्गत यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अष्टांग के पहले पांच अंग माने जाते हैं। जैसा कि दोस्तों अभी मैं तुरंत बताई हूं, पहले पांच अंग आठ अंगों में से यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, ध्यान, ध्यान, धारणा, समाधि, धारणा, ध्यान, समाधि में पहले के जो पांच है यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, ये माने जाते हैं आंतरिक साधन की आरंभिक साधन की बाह्य साधन। तो दोस्तों यह क्या माने जाते हैं? पहले शुरू से लेकर पांच तक बाह्य साधन क्या माने जाते हैं? बाह्य साधन माने जाते हैं। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अष्टांग योग नहीं है? आसन, समाधि, प्राणायाम, अभ्यास। इसमें से आसन, समाधि, प्राणायाम तीनों अष्टांग योग का अंग है, बट अभ्यास नहीं है। ठीक है, अभ्यास नहीं है। नेक्स्ट है, अष्टांग योग कौन से हैं? यम, नियम, आसन क है, ख है प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, ग है अभ्यास, पद्मासन। ठीक है, नेक्स्ट डी है ए एंड बी दोनों। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, ए एंड बी दोनों। यानी अष्टांग योग में आठ साधन आते हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। नेक्स्ट है, योग के आठ अभिन्न अंगों में से अंतिम तीन अंग माने जाते हैं। तो अंतिम तीन अंग क्या माने जाते हैं दोस्तों? धारणा, ध्यान, समाधि, आंतरिक साधन। यानी अष्टांग योग के अंतिम तीन अंग जो है आंतरिक साधन कहे जाते हैं। और शुरू के पांच अंग यानी कि यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, ये शुरू के पांच अंग बाह्य साधन कहे जाते हैं और अंतिम के धारणा, ध्यान, समाधि तीन अंग आंतरिक साधन कहे जाते हैं। इसको विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रत्याहार अष्टांग योग का कौन सा अंग है? तो आप शुरू से गिन लीजिए, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार। तो प्रत्याहार किस पे आ रहा है? पांचवा स्थान पे, तो यह पांचवा अंग है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किस महापुरुष ने कहा है कि योग वह पुरातन ग्रंथ है जो व्यक्ति को अंधेरे से प्रकाश में लाता है। ठीक है, योग को अंधेरे से प्रकाश में लाने वाला पुरातन ग्रंथ कहा है सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने। किसने कहा है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने। नेक्स्ट है, योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के किस धातु से हुआ है? तो योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत की युज धातु से हुआ है, जिसका अर्थ होता है जुड़ना या मिलाना।
नेक्स्ट है, किसके अनुसार जीव और आत्मा के मिलन की संज्ञा ही योग है? ठीक है, जीव और आत्मा के मिलन की संज्ञा ही योग है, किसके अनुसार है? वेदांत के अनुसार। वेदांत के अनुसार जीव और आत्मा के मिलन की संज्ञा ही योग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महापुरुष ने कहा है कि संसार सागर से पार होने की युक्ति को ही योग कहा जाता है? ठीक है, किसने कहा है कि संसार सागर से पार होने की युक्ति को ही योग कहते हैं? तो योग विशिष्ट कहते हैं। ठीक है, योग विशिष्ट। नेक्स्ट है, योग किस देश का सबसे प्राचीनतम विद्या है? जैसा कि आप सबको पता है, यह भारत देश का सबसे प्राचीनतम विद्या है। नेक्स्ट है, महर्षि पतंजलि ने योग दर्शन में एक सौ पंचानवे योग सूत्रों की रचना की है, जिनके, जिन्हें किन चार अध्याय में बांटा गया है। जैसा कि दोस्तों योग सूत्र की रचना महर्षि पतंजलि ने की है और योग सूत्र में इन्होंने एक सौ पंचानवे योग सूत्रों की रचना की है। कितने योग सूत्रों की? एक सौ पंचानवे योग सूत्रों की। और इन पर एक सौ पंचानवे योग सूत्रों को चार अध्याय में बांटे हैं। ये चार अध्याय कौन से हैं ये आपको बताना है। ए है समाधिपाद एंड साधनपाद, बी है विभूतिपाद एवं कैवल्यपाद, सी है पुराण, डी है ए एंड बी दोनों। तो दोस्तों ए एंड बी दोनों ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। इन्होंने एक सौ पंचानवे योग सूत्रों में रचना की है पतंजलि योग सूत्र की, जिसमें इन्होंने चार अध्याय में समाधिपाद, साधनपाद, विभूतिपाद, कैवल्यपाद में बांटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्निया रोग में लाभदायक आसन है। तो दोस्तों हार्निया रोग में लाभदायक आसन है धनुरासन। कौन आसन है? धनुरासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि किस रोग के लिए कौन सा आसन है। तो हार्निया रोग के लिए लाभदायक आसन है धनुरासन। नेक्स्ट है, रक्तचाप में कौन सा आसन सबसे लाभप्रद है? तो दोस्तों रक्तचाप और मानसिक संतुलन के लिए शवासन ही सबसे बेस्ट आसन कौन सा है? शवासन। नेक्स्ट है, पद्मासन, पवन मुक्तासन, भुजंगासन और शलभासन मुख्य रूप से किस रोग में लाभकारी हैं? तो ये आपके पेट की बीमारियों के लिए लाभकारी हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धनुरासन, शलभासन, सूर्य नमस्कार आसन मुख्यतः किस रोग में फायदा पहुंचाते हैं? तो यह मुख्यतः मधुमेह रोग में। कौन कौन? धनुरासन, शलभासन, सूर्य नमस्कार आसन मुख्यतः किस रोग में फायदा पहुंचाते हैं? तो मधुमेह में। ठीक है, नेक्स्ट है, प्राणायाम में मुख्यतः कितने क्रियाएं होती हैं? जैसा कि प्राणायाम का मतलब होता है सांस पर नियंत्रण रखना, और प्राणायाम की तीन क्रियाएं होती हैं, पूरक, कुंभक, रेचक। यानी कितनी क्रियाएं होती हैं? तीन।
नेक्स्ट है, प्राणायाम में मुख्यतः कौन सी क्रियाएं होती हैं? तो जैसा कि आप सबको पता है दोस्तों, अब पता हो गया है प्रैक्टिस करते करते, प्राणायाम में तीन क्रियाएं होती हैं। कौन कौन सी? पूरक, कुंभक और रेचक। पूरक का मतलब होता है सांस को अंदर लेना, कुंभक का मतलब होता है सांस को अंदर रोकना एंड रेचक का मतलब होता है सांस को बाहर निकालना। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। जो भी आपके मन में डाउट है उसे कमेंट में जरूर बताइए, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। दोस्तों डेली बेसिस पे आप बने रहिए, इसी तरह प्रैक्टिस करते रहिए। एंड दोस्तों जो भी टॉपिक बचा हुआ है, चाहे वो थ्योरेटिकल टॉपिक हो, चाहे आपका MCQs हो, सभी को मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करती रहूंगी, बस आप बने रहिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।